दोस्तों, हाल ही में मैंने 2022 में नेटफ्लिक्स पे रिलीज हुई Texas Chainsaw Massacre movie देखी है, जिसे डेविड ब्लू गार्सिया ने डायरेक्ट किया है। ये फिल्म 1974 में आई Texas Chainsaw Massacre की सीक्वल और we can say reboot जैसी है, जिसे समझने के लिए आपको 1974 वाली फिल्म देखने की कोई खास ज़रूरत नहीं है। वैसे मैं बता दूं कि मेरे चैनल पे उस पुरानी फिल्म की एक्सप्लेनेशन मौजूद है। तो आज की वीडियो में हम इस नए वाले Texas Chainsaw Massacre फिल्म की कहानी को एकदम शॉर्ट में जानते हुए इसका थोड़ा मजाक उड़ाएंगे। So now with that said, let's roll the intro. तो फिल्म की शुरुआत में हमें पुराने वाले फिल्म की कहानी बताई जाती है कि कैसे एटीन्थ ऑफ अगस्त 1973 को पांच फ्रेंड्स का एक ग्रुप Texas टाउन में आया था और वहां वो Leatherface का शिकार बन गए थे। उनमें से सिर्फ एक ही लड़की बच पाई थी जिसका नाम सैली था, और फिलहाल सैली बूढ़ी हो चुकी थी, बट स्टिल वो रेंजर बन के इसी एरिया में आज भी Leatherface को ढूंढ रही है टू किल हिम। तो यहाँ से कहानी प्रेजेंट में एक ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स पे फोकस करता है, जिसमें हम डांटे, मेलोडी, लाइला और रुथ नाम के चार लोगों को देख पाते हैं। ये चारों अपनी कार में Texas के हार्लो टाउन में जा रहे थे और रास्ते में ये लोग एक लोकल इंसान से मिलते हैं जो कि अपने साथ गन कैरी कर रहा था, और वो इंसान काइंड ऑफ रूड था। यहाँ हमें पता चलता है कि डैंटे और मेलोडी इंस्टाग्राम के इन्फ्लुएंसर्स थे और उन्होंने हार्लो नाम के प्लेस के कुछ एरिया को काफ़ी सस्ते में परचेज किया था, और आज वो अपने फॉलोअर्स को यहाँ बुलाकर उन्हें इस जगह के प्लेसेस ऑक्शन में बिड करके बेच देते। बेसिकली कहा जाए तो ये लोग इस छोटे से टाउन को डेवलप कर रहे थे ताकि वो लोग यहाँ रह सके एंड पैसे बना सके। नाउ लाइला मेलोडी के सिस्टर थी और हमें दिखाया जाता है कि लाइला अपने लाइफ में पहले तो कभी किसी मास शूटिंग इंसिडेंट में फंस गई थी और उसे गोली भी लगी थी, बट समहाउ वो उसको सर्वाइव करवाई थी और वो आज तक उससे ट्रॉमेटाइज्ड है। एनीवेज, ये चारों हार्लो पहुंचते हैं और यहाँ इनकी मुलाकात उसी गन कैरी करने वाले इंसान से होती है जिसका नाम रिचर था, और रिचर एक्चुअली में डांटे का कॉन्ट्रैक्टर था। डांटे और मेलोडी एक ऑर्फनेज वाली बिल्डिंग के अंदर एंटर करते हैं जो कि सपोजिटली अब उनकी प्रॉपर्टी थी। इस बिल्डिंग के अंदर उन्हें वर्जीनिया नाम की एक बहुत बूढ़ी औरत मिलती है जो कि ऑर्फनेज चलाया करती थी, और उन लेडी का कहना था कि उन्होंने बैंक को पेमेंट वगैरह दे दिया था, यानी कि ये प्रॉपर्टी अब उनकी है। ऐसे में इनके बीच थोड़ी बहस होती है और डांटे शेरिफ को बुलाता है। शेरिफ अपने डेप्यूटी शेरिफ के साथ वर्जीनिया को घर से बाहर ले जाने लगते हैं और तभी ओल्ड लेडी वर्जीनिया की तबीयत बिगड़ जाती है। ऐसे में वर्जीनिया के साथ रह रहा एक बड़ा सा आदमी वहां आता है और वो उन्हें उठाकर फौरन पुलिस वैन में बैठ जाता है ताकि उन्हें हॉस्पिटल ले जाया जा सके। इस वैन में रुथ भी बैठ जाती है ताकि वो मेक श्योर कर सके कि वर्जीनिया जिंदा है। तो इसके बाद यहाँ एक दूसरी बड़ी सी वैन आती है जिसके अंदर डैंटे और मेलोडी के फॉलोअर्स भरे थे, एंड then यहाँ ऑक्शनिंग शुरू हो जाती है। दूसरी तरफ पुलिस वैन में वर्जीनिया सर्वाइव नहीं कर पाती और इस गुस्से में वो बड़ा सा आदमी डिप्टी शेरिफ और शेरिफ दोनों को मार डालता है, जिससे पुलिस वैन क्रैश कर जाती है। देन वो लाश पर से फेस का स्किन कट करके अपने फेस पे लगा लेता है, यानी कि वो लेदर फेस था। एंड देन वो रुथ को भी मार देता है। मरने से पहले रुथ मेलेडी को मैसेज भेज पाई थी कि वर्जीनिया सर्वाइव नहीं कर पाई। साथ ही वो पुलिस रेडियो पे भी कांटेक्ट करने की कोशिश करी थी, जिसे 1974 फिल्म वाली सर्वाइवर सैली सुन ली थी और अब वो तैयार होकर हार्लो टाउन की तरफ निकल जाती है। नाउ मेलेडी को रुथ की मैसेज मिलती है और उसे लगने लगा था कि उनकी वजह से एक ओल्ड लेडी की मौत हो गई। मेलेडी डिसाइड्स कि वो ओल्ड लेडी को देखने जाएगी, लेकिन इनके कार की चाबी रिचर अपने पास कब्जा करके रख लेता है, क्योंकि रिचर को भी पता चल गया था कि वर्जीनिया मारी गई और अब वो इनके पेपर्स देखना चाहता था फॉर दैट बिल्डिंग. ऐसे में डांटे और मेलेडी ऑर्फनेज के कागजात ढूंढने के लिए फाइल्स चेक करते हैं, लेकिन यहाँ डांटे के पास बिल्डिंग के पेपर्स नहीं थे। इससे मेलेडी को डांटे पर शक होने लगता है कि मे बी उस घर की ओनर सचमुच में वर्जीनिया ही थी। ये शक कंफर्म तब हो जाता है जब डांटे और मेलेडी ऑर्फनेज के अंदर जाते हैं और वहां एक बॉक्स में मेलेडी को घर के पेपर्स मिलते हैं, यानी कि डांटे ने घर की ओनर वर्जीनिया को ही घर से निकाल दिया था, जिससे उनकी मौत हो गई। तभी अचानक हम ऑर्फनेज के अंदर लेदरफेस को आते देखते हैं, जो कि डांटे पे अटैक करके उसे बुरी तरह इंजर कर देता है। ये देखकर मेलेडी कपबोर्ड में छिप जाती है और लेदरफेस अपना चेन सॉ स्टार्ट करता है। ऑर्फनेज के बाहर सभी लोग वैन के अंदर चले गए थे क्योंकि बाहर बारिश होने लगी थी और इंजर्ड डांटे किसी तरह रेंगते हुए बिल्डिंग से बाहर निकलता है। वहां उसे इस हालत में रिचर देखता है और ऐसे में वो एक छोटा सा पिस्टल लेकर ऑर्फनेज के अंदर जाता है। आई मीन इस बंदे के पास बड़े बड़े गन्स थे, लेकिन ये अंदर गया छोटा सा पिस्टल लेके। ऐसे में क्या होगा, वही जो आप सोच रहे हो। लेदरफेस रिचर को बुरी तरह मार डालता है और मेलेडी ये सब नज़ारा छुप कर देख रही थी। लेदरफेस के जाने के बाद मेलेडी रिचर के पास से कार की चाबी अपने पास रख लेती है। दूसरी तरफ लाइला को अपनी बहन मेलेडी कहीं दिख नहीं रही थी और इसीलिए वो उसे खोजने इधर उधर जाने लगती है। मेलेडी भी ऑर्फनेज में भागने की कोशिश करती है, लेकिन लेदरफेस उस पर अटैक कर देता है। मेलेडी किसी तरह फ्लोर के अंदर भागती है और तभी लाइला वहां आकर उसे भागने में मदद करती है। ये दोनों भागते हुए अपने फॉलोअर्स वाले वैन में जाते हैं ताकि वो सभी स्केप कर सके, लेकिन वैन थोड़ा ही चल के रुक जाता है। ऐसे में लेदरफेस वैन के अंदर आ जाता है और उसे देखकर बेवकूफ फॉलोअर्स भागने के बजाय फोन में रिकॉर्डिंग करने लगते हैं। जी हाँ, इतना ही नहीं, एक बंदा ये तक बोलता है कि मैं तुम्हें ऑनलाइन कैंसिल कर दूंगा।
अबे साले।
तो फिर ऐसे में क्या होगा, वही हुआ, लेदरफेस चुन चुन के सबको अपने चेन सॉ से काट डाला। अब ये सब सोशल मीडिया पे लाइव चल रहा था और कमेंट्स में लोग इसे फेक तक बोल रहे थे। इन सब के बीच मेलोडी और लाइला वैन के पिछले केबिन में जाकर सनरूफ से स्केप कर जाती हैं। बाहर इन्हें एक कार दिखता है और इस कार में और कोई नहीं बल्कि सैली थी, जो कि लेदरफेस से लड़ने आई थी। वो मेलोडी और लाइला को कार के अंदर लॉक करके खुद लेदरफेस से भिड़ने ऑर्फनेज के अंदर जाती है। यहाँ सैली का सामना लेदरफेस से होता है, जहां वो उसे ईजिली शूट कर सकती थी, लेकिन सैली उससे पूछने लगती है कि क्या तुम्हें मैं याद हूँ। आई मीन सैली को लेदरफेस को खत्म करने से ज़्यादा इस बात की पड़ी थी कि क्या लेदरफेस को याद है कि उसने कैसे उसके दोस्तों को मार डाला था।
Leatherface को घंटा कोई फ़र्क नहीं पड़ता था, इसलिए वो सैली को इग्नोर करके वहाँ से बाहर चला जाता है। बाहर जाकर वो मेलोडी और लाइला पे अटैक करता है, लेकिन अब सैली का दिमाग काम करने लगा था और फाइनली वो Leatherface पे गोली चलाती है। Leatherface फ़ौरन यहाँ से भागता है और सैली अपने कार की कीज मेलोडी को देती है ताकि वो दोनों यहाँ से भाग सके। इसके बाद Leatherface और सैली में लड़ाई होती है, जिसमें Leatherface सैली को अपने चेन सॉ से बुरी तरह स्टैब कर देता है। ये सब देखकर मेलोडी भागने के बजाय कार से Leatherface को हिट करने की कोशिश करती है, लेकिन वो अपनी कार को ही ठोक लेती है। Leatherface इनकी तरफ बढ़ने लग गया था और ऐसे में लाइला कार से निकलकर रिचर का बड़ा वाला गन लेकर आती है। अब इससे पहले Leatherface मेलोडी को मार पाता, लाइला बड़े वाले गन से शूट करने की कोशिश करती है, लेकिन वो गन में मैगजीन लोड करना भूल गई थी। जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म में बेवकूफ़ों की कोई कमी नहीं है और ऐसे में Leatherface लाइला को मारने उसके पीछे दौड़ता है। वो लाइला को मार भी देता, लेकिन घायल सैली Leatherface को शूट करके वहां से भगा देती है। इसके तुरंत बाद सैली मर जाती है और लाइला फौरन सैली का शॉटगन ले लेती है। वो अभी भी भागने के बजाय Leatherface को मारने बिल्डिंग के अंदर जाती है, जहां Leatherface उस पर हमला करके उसे पानी में गिरा देता है। लाइला पानी से बाहर आती है और यहाँ मेलोडी भी आकर Leatherface पे अटैक करती है। लाइला फाइनली शॉटगन से दो तीन गोली Leatherface को मार पाती है, जिसके बाद गोली तो खत्म हो जाती है, लेकिन Leatherface नहीं मरता।
Miracle, miracle, miracle.
I mean ये Leatherface इंसान ही है या कोई और है? ये और माइकल मायर्स, इनको मार पाना असंभव है। न्यूक्लियर भी छोड़ा जाए तो ये जिंदा बचकर निकल ही जाएंगे। एनीवेज, गोली खत्म होने के बाद मेलोडी चेन सॉ उठा लेती है और वो Leatherface पे उससे हमला करके उसे पानी में गिरा देती है। इस सीन को देखकर ऐसा लगता है मानो Leatherface मारा गया है, लेकिन हम हॉरर लवर्स को पता ही है कि ये मनहूस फिर से बच गया होगा। खैर, तो इसके बाद सुबह होती है और मेलोडी और लाइला अपनी कार को ऑटो पायलट में डालकर इस टाउन से जाने की सोचते हैं, लेकिन तभी Leatherface फिर आ जाता है और वो कार की ग्लास तोड़कर मेलोडी को बाहर ड्रैग कर लेता है। कार ऑटो पायलट में लाइला को लेकर आगे बढ़ती है और सनरूफ से निकलकर लाइला देख पाती है कि Leatherface उसकी बहन मेलोडी का गर्दन काट चुका है। इसी के साथ 2022 वाली Texas Chainsaw Massacre फिल्म खत्म हो जाती है। अब इस फिल्म में एक पोस्ट क्रेडिट सीन भी है जिसमें हम देख पाते हैं कि Leatherface फाइनली उस घर की ओर जा रहा था जिसे हमने 1974 वाली फिल्म में देखा था। तो दोस्तों, यही थी फिल्म की कहानी और फिल्म में हम देख पाए कि सिर्फ लाइला ही सर्वाइव कर पाई, जो कि पहले भी किसी तरह की एक मास शूटिंग सर्वाइव की थी। Leatherface तो ऑब्वियसली अमर टाइप है like Michael Myers, and this indicates कि इस फिल्म की सीक्वल भी आ सकती है। मुझे पर्सनली तो Leatherface और माइकल मायर्स की लड़ाई देखनी है, क्योंकि इन दोनों को कोई मार ही नहीं सकता। तो क्या ये दोनों एक दूसरे को मार पाएंगे या इनकी लड़ाई सालों तक चलती रहेगी? Well, this calls for a reboot of my versus series, जहां हम इन दोनों को कंपेयर करेंगे। लेकिन ऐसा तभी होगा अगर आप आज की वीडियो को कम से कम थर्टी के यानी कि तीस हज़ार लाइक्स दें। साथ ही वीडियो को शेयर भी कीजिएगा और जाने से पहले हमारे चैनल Haunting Tube को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर दबा दीजिए, क्योंकि हम अपने चैनल पे ऐसे वीडियोस लाते रहते हैं। पीस।